स्वागत है आप सभी का हमारे और आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes में। तो कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करता हूं अच्छे ही होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो फाइनली आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग 2022 में bihar polytechnic lateral entry यानी dece le 2022 का एंट्रेंस एग्जाम दिए थे और रिजल्ट यानी रैंक कार्ड आ जाने के बाद बहुत दिनों से इस इंतजार में थे कि उनका counselling यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब से होगा। तो फाइनली आप सभी को बता दें जो आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो 4 नवंबर से लेकर के 14 नवंबर 2022 तक कंप्लीट हो गया है। तो अब जितने भी स्टूडेंट हैं जो भी लोग bihar polytechnic lateral entry का एग्ज़ाम दिए थे और पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन के लिए अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को करा चुके हैं, तो सभी लोग का एक ही कमेंट है कि सर बता दीजिए कि जो हम लोग का डॉक्यूमेंट है वो फाइनली वेरिफिकेशन हो चुका है, तो पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन कब से होगा, कितना रुपए देना होगा, एडमिशन में कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाने हैं और आखिर पढ़ाई कब से शुरू होगा। यानी आप लोग के द्वारा जितने भी कमेंट्स किया गया है सभी के ऊपर सटीक रूप से आंसर को देने वाले हैं। तो अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आप लोग के जितने भी डाउट्स है, आप लोग के जितने भी क्वेश्चन से सभी के सभी क्लियर हो जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले diploma classes के तरफ से उन सभी स्टूडेंट्स को कंग्रेचुलेसन जिनका भी पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन के लिए डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो गया है। और वैसे स्टूडेंट जिनका रैंक अधिक था और रैंक अधिक होने की वजह से उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है तो उनको डिमोटिवेट नहीं होना है। आपको और 2 से 3 मंथ का वेट करना है, उसके बाद फिर से फॉर्म आएगा और आप लोग को फिर से फॉर्म को फिलअप करना है और इस प्रकार से आपके बार एग्जाम देना है। जैसे कि आपको जो बिहार का नंबर 1 पॉलिटेक्निक कॉलेज है आपका वहां पे एडमिशन हो जाए। तो आप वैसे लोग जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो आप लोग अपने टाइम को बर-, बर्बाद नहीं कीजिए, आज ही लग जाइए। जो bihar polytechnic lateral entry का सिलेबस होता है उसको अच्छे से पढ़ने में। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो मैं आप सभी को बता देते हैं कि हमारे चैनल और आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes के माध्यम से bihar polytechnic lateral entry के फॉर्म से लेकर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से लेकर के एडमिशन तक और एडमिशन से लेकर के सेमेस्टर के एग्जाम तक जितने सारे अपडेट होते हैं इसके ऊपर सटीक रूप से इंफॉर्मेशन को दिया जाता है। इसके साथ साथ आपके जितने भी डाउट्स है सभी को दूर किया जाता है। अब चलिए आप सभी को बता दें कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाने होते हैं bihar polytechnic lateral entry के एडमिशन में। तो देखिए, जब आप लोग पटना गए होंगे तब आपको एक सीट अलॉटमेंट लेटर मिला होगा, यानी आपको एक डॉक्यूमेंट लिखा मतलब मिला होगा, उसके नीचे लिखा होगा कि आपका यूआर में कितना रैंक है और आपको कौन से पॉलिटेक्निक कॉलेज में कौन से ब्रांच मिला है, तो उसी को बोलते हैं अलॉटमेंट लेटर। तो आपका फर्स्ट डॉक्यूमेंट और मेन डॉक्यूमेंट आपका वही है अलॉटमेंट लेटर। दूसरा डॉक्यूमेंट है सीएलसी, एसएलसी या टीसी। सीएलसी कहने का मतलब college leaving certificate, school leaving certificate या ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। क्योंकि जब आप लोग पटना गए हुए थे तो एक एसएलसी या टीसी को छोड़ करके जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे सभी के सभी वहां पर जमा हो गए हैं। तो देखिए, फर्स्ट डॉक्यूमेंट था अलॉटमेंट लेटर और दूसरा डॉक्यूमेंट था टीसी यानी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। तीसरा डॉक्यूमेंट है आधार कार्ड और जो चौथा डॉक्यूमेंट है मेडिकल सर्टिफिकेट। और जो मेडिकल सर्टिफिकेट है आपको जो पॉलिटेक्निक कॉलेज अलॉट हुआ हुआ है उसी पॉलिटेक्निक कॉलेज के नाम से एक मेडिकल सर्टिफिकेट को बनवा लेना है। बस इतना ही डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने हैं। और वैसे स्टूडेंट जिनका जो इंटर है या आईटीआई है 2019 में कंप्लीट हुआ है या 2020 में कंप्लीट हुआ है, लेकिन ये लोग क्या किए हैं, फॉर्म को फिलअप किए हैं 2022 में, तो इनको क्या है, कोर्स कंप्लीट होने से पॉलिटेक्निक का फॉर्म फिलअप करने में कम से कम दो वर्ष या तीन वर्ष का गैप हो गया है। तो इनको क्या करना है कि कोर्ट में जाना है और एक गैपिंग सर्टिफिकेट को बनवा लेना है। यानी आप लोग के लिए एक एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट को लेकर के जाने हैं bihar polytechnic lateral entry के एडमिशन में। अब चलिए आप सभी को बता दें, अगर आप लोग किसी भी ब्रांच के जैसे electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics engineering, computer science engineering, automobile engineering या केमिकल इंजीनियरिंग, चाहे जो भी ब्रांच हो, इस सभी ब्रांच के ऊपर जो सिलेबस है इसका फुल वीडियो चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा कि अपने मोबाइल के यूट्यूब में क्या करना होगा, सर्च करना होगा। जैसे कि हम यहाँ पे सर्च करते हैं T E C H N O techno, उसके बाद space M A T H math, इसके बगल में आपको सर्च करना होगा L E A R N I N G. जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सर्च कर दिया गया है। अब आपको ये जो सर्च का ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखेगा। तब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा और जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपको क्या करना होगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा।
क्योंकि इसी चैनल के माध्यम से आप लोग के जितने भी ब्रांच है, जैसे civil, electrical, mechanical, electronics, computer science, chemical engineering, automobile, जितने भी आप लोग के ब्रांच है, इन सभी ब्रांच के जितने भी सिलेबस है इसी चैनल के माध्यम से वीडियो को अपलोड किया जाएगा। और इस चैनल का जो लिंक है हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं। तो आप लोग क्या कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो सके, ताकि आपको मालूम चल सके कि आपका जो ब्रांच है उसका सिलेबस क्या है और उसमें कौन-कौन से आखिर सब्जेक्ट्स को पढ़ने हैं। अब चलिए आप सभी को बता दें कि bihar polytechnic lateral entry का जो एडमिशन होगा आखिर उसमें आपको कितना रुपए देना होगा। तो देखिए, जो bihar polytechnic lateral entry का एडमिशन है इसमें आपको 2300 प्लस रुपए लेकर के जाने होंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर एडमिशन के लिए 2300, कहीं पे 2400, कहीं पे 2500, जितने भी पॉलिटेक्निक कॉलेज है यहाँ पर 2300 प्लस ही एडमिशन चार्ज लगेंगे। तो आप लोग क्या कीजिएगा, अपने घर से कम से कम 3000 प्लस रुपए ले लीजिएगा bihar polytechnic lateral entry के एडमिशन के लिए। तो आपका जो डाउट सा था कि आखिर कितने रुपए देने होते हैं bihar polytechnic lateral entry के एडमिशन में, तो आप लोग देख लीजिए 2300 प्लस रुपए देने होते हैं bihar polytechnic lateral entry के एडमिशन में। अब चलिए आप सभी को बता दें कि पढ़ाई कब से शुरू होगा bihar polytechnic lateral entry के कॉलेज में। तो देखिए, जो आप लोग का पढ़ाई है ये करीबन 20 नवंबर 2022 से शुरू हो जाएगा। अब चलिए आप सभी को बता दें, और इस क्वेश्चन को जितने भी स्टूडेंट हैं सभी के द्वारा किया गया था कि सर बता दीजिए कि bihar polytechnic lateral entry का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया है तो अब एडमिशन आखिर कब से शुरू होगा। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये जो आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ है उसी का सीट अलॉटमेंट लेटर है और यहाँ पे लिखा गया है ही या she has to take admission latest by 21/11/2022। तो बहुत सारे स्टूडेंट के द्वारा कमेंट किया था कि सर जो हम लोग का एडमिशन है ये आखिर 21 नवंबर 2022 के बाद से शुरू होगा या उसके पहले से शुरू होगा, क्योंकि यहाँ पे ओनली एक ही डेट को मेंशन किया गया है। तो हम आप सभी को बता दें जो आप लोग का एडमिशन है ये 16 नवंबर के बाद से और 21 नवंबर के पहले, कब से? 16 नवंबर के बाद से और 21 नवंबर के पहले, इन पाँच ही दिनों में आपको अपने पॉलिटेक्निक कॉलेज में जा करके अपना एडमिशन को करा लेना होगा। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग जितने भी क्वेश्चन किए थे, आप लोग जितने भी कमेंट्स किए थे, सभी का सटीक रूप से आंसर मिल गया होगा। अगर और भी कोई क्वेश्चन है, कोई भी डाउट से, तो आप लोग कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो हम आप सभी को बता देते हैं कि आप लोग जितने भी कमेंट्स करते हैं हम सभी को अच्छे तरह से रीड करते हैं और रीड करके रिप्लाई करते हैं।